दोस्तों, आज की वीडियो में हम Ascending Triangle Chart Pattern क्या होता है, आप इसे किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, टारगेट कहाँ लगाना है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है और एंट्री कहाँ करनी है, इसके बारे में एग्जाम्पल के साथ देखने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को एंड तक देखिए और अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, Ascending Triangle Chart के ऊपर कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है। यहाँ पे क्या होता है, जो टॉप बनता है वो एक ही एरिया में बनता है, एक प्राइस पे ऊपर हो सकता है, कभी-कभी हो भी सकता है, या फिर एक प्राइस जोन में हो सकता है जहां से बार-बार क्या होती है, सप्लाई आती है और प्राइस नीचे आती है। लेकिन उसके साथ-साथ क्या होता है कि प्राइस जो होती है वो हायर लोज बनाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं हायर लोज बनाना और जो हाइज बनते हैं वो सेम जगह पे बनना, ये एक साथ होता है। और इसे अगर हम ड्रॉ करें तो कुछ इस तरीके से आपको Ascending Triangle दिखाई देता है जो कि ऊपर की तरफ प्राइस को बढ़ा रहा है। नॉर्मली ये जो ट्रायंगल होता है, ये जो पैटर्न होता है वो ब्रेकआउट देता है प्रीवियस डायरेक्शन में, यानी कि प्रीवियस डायरेक्शन अगर बुलिश चल रही है तो आगे भी आने वाले दिनों में जो ब्रेकआउट आएगा वो बुलिश साइड पे ही आएगा, आपको बाइंग ही यहाँ पे करनी होगी। लेकिन कुछ सिचुएशन में ये डायरेक्शन चेंज भी करता है, यानी कि ट्रेंड जो होता है वो रिवर्सल भी हो सकता है। मोस्ट ऑफ द टाइम तो ट्रेंड को फॉलो करता है, कंटिन्यू करता है, इसकी वजह से इसे ज़्यादातर कंटिन्यूएशन पैटर्न में गिना जाता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि रेजिस्टेंस बार-बार लेने पे नीचे के साइड पे भी ब्रेकडाउन आ जाता है और ट्रेंड चेंज भी हो सकता है। तो दोनों तरफ, दोनों तरफ के मूव आप यहाँ पे देख सकते हैं, दोनों तरफ का ट्रेड जो है वो आप इनिशिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है, ascending triangles are considered as a continuation pattern as the price typically breakout from the triangle in the direction of a prevailing trend. जो भी ट्रेंड होता है उसके खिलाफ जा सकता है, लेकिन breakout in any direction is noteworthy. पता होना चाहिए दोनों डायरेक्शन में नो आपको जो है वो ट्रेड ले सकते हैं। इंट्राडे में काफी बढ़िया होता है, अगर ये 15 मिनट के चार्ट के ऊपर आप ढूंढ लो तो काफी अच्छी तरीके से आप इसे ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, फ्लैट अपर ट्रेंड लाइन, यहाँ पे आप हॉरिजॉन्टल लाइन भी देख सकते हो, हो कह सकते हो उसे। अपवर्ड ट्रेंड है, प्रीवियस ट्रेंड भी यहाँ पे अपवर्ड है और जो कंसोलिडेशन हुआ है ये Ascending Triangle pattern के बीच में हुआ है। राइजिंग लोअर ट्रेंड लाइन, यानी कि यहाँ पे अप ट्रेंड लाइन दिखा ली है और यहाँ पे हायर लोज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। और क्या होगा, ब्रेकआउट होगा और ट्रेंड कंटिन्यूशन होगा। अब यहाँ पे एंट्री कहाँ पे करनी है, जो ये रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन या फिर जो हॉरिजॉन्टल लाइन आप फ्लैट अपर ट्रेंड लाइन जो भी कहना है इसे कह सकते हैं, अगर इसको ब्रेक करके कोई ग्रीन कलर की कैंडल तैयार होती है, ब्रेक करती है विथ वॉल्यूम, वॉल्यूम होना बहुत ज़रूरी है।
एटलीस्ट प्रीवियस थ्री फोर कैंडल से उस पर्टिकुलर कैंडल में वॉल्यूम सबसे ज़्यादा होना इंपॉर्टेंट है। अगर वॉल्यूम नहीं होता है तो कंसोलिडेशन कंटिन्यू रहता है, ब्रेकआउट के बाद भी बड़ी मूवमेंट नहीं आती है, या फिर फिर प्राइस रीटेस्ट करती है सेम लेवल पे और फिर आपको एंट्री का मौका देती है। तो रीटेस्ट के बारे में हमने ऑलरेडी पिछले वाले चार्ट पैटर्न्स में बात करी है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आई बटन पे वीडियो अवेलेबल है चार्ट पैटर्न का, तो वो आप देख सकते हैं। उसके बाद ये तो हो गया बाइंग की एंट्री, ग्रीन कलर की कैंडल विथ वॉल्यूम, उसके हाई के ऊपर आपको एंट्री करनी है और जो आपको स्टॉप लॉस लगाना होता है वो नियरेस्ट स्विंग लो के नीचे लगाना होता है। अब इस पर्टिकुलर सिचुएशन में अगर पूरा का पूरा Ascending Triangle यहाँ पे कंसोलिडेशन कंप्लीट होता है, ये जैसे जैसे श्रिंक हो रहा है वहां तक, तब तो आप नियरेस्ट स्विंग लो जो होता है वहां पे आसानी से आपका स्टॉप लॉस लगा सकते हो, आपका स्टॉप लॉस जो होगा वो कम होगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, बीच में ही ब्रेकआउट आ जाता है, दो रेजिस्टेंस बन गए यहाँ पे, दो हायर लोज बन गए और यहाँ पे ब्रेकआउट आ जाता है। तो इस सिचुएशन में आपका जो स्विंग लो होता है वो काफ़ी लंबा हो जाता है, स्टॉप लॉस आपका लंबा पड़ सकता है। तो इस सिचुएशन में आपको नियरेस्ट स्विंग लो छोटे टाइम फ्रेम पे जाके देखना होता है और वहां पे लगाना होता है। तो इस तरीके से आप इसे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अब आते हैं, एंट्री हमने कर दी यहाँ पे, स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा दिया। अब आते हैं टारगेट के ऊपर। टारगेट कितना रखना है? पहला जो हाई बना है और पहला जो लो बना है, इसका जो डिस्टेंस है, यानी कि इस particular ascending triangle chart pattern का जो ये बॉटम है, इसको बॉटम कहते हैं, ये ओपन कर रहा है, ये पहला हाई और पहला लो का जो डिस्टेंस है वो आपको ट्रेंड लाइन जहां से ब्रेकआउट आया है वहां से ऊपर मेजर करना है। तो पहला प्रीमियम टारगेट आपका, प्राइमरी टारगेट आपका वो होगा और उसके बाद आगे भी मूव कंटिन्यू हो सकती है। तो ये सब हो गया थ्योरेटिकल पार्ट। अब जाते हैं चार्ट के ऊपर, एक्चुअल में किस तरीके से इसे ब्रेकआउट से ट्रेड करते हैं इसको देखते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे पावर ग्रिड का चार्ट देखा है। चार्ट थोड़ा सा रीलोड हो सकता है वापस, तो हम वेट करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप चार्ट किस तरीके से यहाँ पे बना है, पैटर्न बना है Ascending Triangle का। अब यहाँ पे सिचुएशन थोड़ी सी अलग है जो मैंने एक्सप्लेन की थी। मैंने बोला था कि कंटिन्यूशन पैटर्न है, ट्रेंड प्रीवियस कंटिन्यू रहेगा। अब यहाँ पे एक घंटे के चार्ट के ऊपर प्रीवियस ट्रेंड डाउन ट्रेंड दिखा रहा है और उसके बाद ये पैटर्न बना है। लेकिन मैंने आखिर में ये भी कहा था कि ये बायलैटरल पैटर्न भी हो सकता है। मोस्टली जो रिवर्सल आता है वो ट्रेंड के साथ में आता है, ट्रेंड की डायरेक्शन में आता है। यहाँ पे क्या बना है ये देख सकते हैं आप, पूरा डाउन ट्रेंड है। डाउन ट्रेंड होने के बाद जो हाइज बने हैं वो एक ही एरिया में बने हैं। ये पहला हाई बना, यहाँ पे आप पकड़ सकते हैं, ये दूसरा हाई, ये तीसरा हाई और यहाँ पे ब्रेकआउट आया। और जो लो बने हैं वो हायर लोज है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो अगर हम इसे पर्टिकुलरली ड्रॉ करते हैं तो Ascending Triangle इस तरीके से बन जाता है और जो ब्रेकआउट आपको ट्रेड करना है वो इस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस लेवल के ब्रेकआउट पे, यानी कि उसको ब्रेक करने के बाद आपको ट्रेड करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दो कैंडल बनी है, एक है ये वाली ग्रीन कलर की कैंडल जिसका वॉल्यूम ऑलरेडी हाई दिखा रहा है, जिसका वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो लगभग यहाँ पे हम वॉल्यूम ओपन कर देते हैं तो वॉल्यूम हमें दिखाई देगा, तो ये है 1.872 मिलियन और जहाँ पे ब्रेकआउट आया है उसमें वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है 2.654 मिलियन, यानी कि प्रीवियस बहुत सारी कैंडल, 4-5 कैंडल से उस पर्टिकुलर कैंडल में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, जो कि यहाँ पे हमारे सामने है। अब एंट्री दो तरीके से कर सकते हो, या तो आप इसका हाई ब्रेक होने पे एंट्री कर सकते हो या फिर या फिर वेट कर सकते हो प्राइस यहाँ फिर से रिटेस्ट होने के लिए। अब रिटेस्ट जब नहीं होती है तो हाई ब्रेक करने के बाद आपको एंट्री करनी होती है। तो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में अगर हम एंट्री को ढूंढते हैं तो हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने लगा दी इसके हाई के ऊपर। तो ये रेड कलर का जो लाइन है उसको ब्रेक करने पे एंट्री करनी होती है, जो कि नेक्स्ट कैंडल पे हो गई है 247 प्राइस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब अगर हम यहाँ पे लेते हैं हाई और जो कि लॉन्ग पोजीशन होती है हम बनाते हैं, जो लॉन्ग पोजीशन उसके हिसाब से हमें स्टॉप लॉस और टारगेट लगाना होता है, वो भी हम आपको लगा के दिखा देते हैं ताकि आसानी से आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ पे एंट्री हो गई नेक्स्ट कैंडल पे, तो नेक्स्ट कैंडल पे आप देख सकते हैं एंट्री जो है वो 247 के ऊपर थोड़ी सी हमें यहाँ पे बनानी होती है, जो कि हम इस पे कर देंगे। और स्टॉप लॉस मैंने क्या कहा था शुरुआत में ही कि नियरेस्ट स्विंग लो। अब नियरेस्ट स्विंग लो कहाँ पे है, यहाँ पे आप देख सकते हैं नियरेस्ट स्विंग लो, तो उसके नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है। तो स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा ऊपर खींच के ले लेते हैं, ये कुछ इस तरीके से स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पे लग जाएगा। तो एंट्री यहाँ पे लग गई, स्टॉप लॉस यहाँ पे लग गया। अब टारगेट की बात करते हैं, तो ये जो डिस्टेंस है वो हम मेजर करेंगे आने वाले हमारे प्राइमरी टारगेट के लिए। तो यहाँ से लेके नीचे तक का डिस्टेंस हम कुछ इस तरीके से मेजर करेंगे और इसको हम लगा देंगे इधर ऊपर। तो अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो टारगेट यहाँ पे आसानी से अचीव हो गया है और उससे भी ऊपर स्टॉक चला गया है। अब ये पहला टारगेट हो गया। अगर उससे पहले कोई रेजिस्टेंस लेवल आती है तो वहां तक आप टारगेट बुक कर सकते हैं, लेकिन आपको ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने के बाद ही पता चलेगा। अब जो हमारा पहला टारगेट था वो यहाँ तक था, क्योंकि नियरेस्ट रेजिस्टेंस लेवल ये था। उसके बाद जो दूसरा नियरेस्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे हमने देखा वो ऊपर के साइड में था, जो कि यहाँ हमें दिखाई दिया और प्राइस उसी एरिया में जाके फिर से रिवर्स हो गई है। तो यहाँ पे दो टारगेट आप कंप्लीट कर सकते हैं। पहला तो आपका नियरेस्ट रेजिस्टेंस लेवल, या फिर जो मैंने अभी टारगेट का बताया आपको कि जो डिस्टेंस है पहले हाई और पहले लो का, वो आप कर सकते हैं। और आसानी से आप देख सकते हैं रिस्क रिवॉर्ड जो है वो वन एस टू थ्री के आसपास का मिला है, यानी चार रुपये नब्बे पैसे का स्टॉप लॉस और सोलह रुपये का टारगेट। और ये एक घंटे का आपको टाइम फ्रेम है, तो आप अगर एंट्री देखोगे तो यहाँ पे आपको टाइम पता चलेगा कि एंट्री कब हुई है।
तो अगर हम एंट्री देखते हैं तो लगभग 24 तारीख को तीन सवा तीन बजे की एंट्री है और एग्जिट हमें मिला है 28 तारीख को, यानी कि चार दिन में लगभग हम यहाँ पे 6 से 7 परसेंट का प्रॉफिट कमा सकते हैं। आप पोजिशनल ट्रेड भी ले सकते हैं, आप इसमें ऑप्शन ट्रेडिंग भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छी तरीके से आता है। तो इस तरीके से आपको जो है वो Ascending Triangle Pattern जो है वो ट्रेड करना होता है। एक और एग्जाम्पल हम देखेंगे, वो भी डेली चार्ट के ऊपर, और उसके लिए हम स्टॉक यहाँ पे ऐड करेंगे डीएलएफ का। तो डीएलएफ का स्टॉक हम पहले वो वॉच लिस्ट में ऐड कर लेते हैं और उसके बाद हमें उसके ऊपर जाना आसानी हो जाएगी। तो डीएलएफ हम डेली चार्ट के ऊपर देखेंगे, डीएलएफ का एनईसी का चार्ट हम यहाँ पे ऐड करेंगे और स्टॉक ओपन कर देंगे। तो डीएलएफ, उसके बाद हम जाते हैं डेली चार्ट के ऊपर और डेली चार्ट के ऊपर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें मिलेगा जो Ascending Triangle Pattern बना है। थोड़ा सा यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा हमें, पीछे होगा लेकिन मिल जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप, इससे इसमें भी सेम तरीके के हुआ है, प्रीवियस ट्रेंड निगेटिव है, बेरिश है, लेकिन फिर भी कंसोलिडेशन Ascending Triangle Pattern में हुआ है और यहाँ पे ब्रेकआउट हमें दिखाई दिया है। अब ब्रेकआउट किस तरीके से आया है, वॉल्यूम है कि नहीं, थोड़ा सा देखते हैं। और अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर कैंडल पे ब्रेकआउट आया है जिसमें प्रीवियस तीन चार कैंडल से ज़्यादा वॉल्यूम दिखाई दे रहा है। अब उसके हाई के ऊपर अगर हम एंट्री करते हैं, ये डेली चार्ट है तो आपको थोड़ा पोजिशनल सोचना होगा, होल्डिंग के लिए सोचना होगा। अगर हम यहाँ पे लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन लगा देते हैं तो हमें अंदाज़ा आसानी से आ जाएगा। पहले हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं और मार्क कर देते हैं लेवल। तो ये एक सौ बयासी के आसपास, एक सौ बयासी पचहत्तर का हमारा लेवल है। और अगर हम लॉन्ग पोजीशन इसमें लगाते हैं तो हमारा स्टॉप लॉस और टारगेट कितना होगा वो भी थोड़ा सा हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये लॉन्ग पोजीशन हमने ले ली और इस पर्टिकुलर लाइन पे लगा दी। स्टॉप लॉस जो है, जैसे मैंने बताया था, नियरेस्ट स्विंग लो एक सौ उनचास का निकल के आता है। अब ये थोड़ा सा लंबा स्टॉप लॉस हो गया क्योंकि ये डेली चार्ट है तो 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस हम यहाँ पे बेयर कर सकते हैं। टेक्निकली 32 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, तो हम अगर इस तरीके से स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा देते हैं तो एक सौ तिरपन का स्टॉप लॉस, एक सौ पचास का स्टॉप लॉस बनता है। एक सौ बयासी की एंट्री, एक सौ तिरासी की एंट्री है, तो 33 पॉइंट का अगर हमारा स्टॉप लॉस है तो टेक्निकली हमारा टारगेट जो है वो 33 पॉइंट का मिनिमम होना चाहिए, वन एस टू वन का रिस्क रेशो अगर हम पकड़ते हैं तो। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में हमें कितना टारगेट मिला है, जैसे मैंने कहा था डिस्टेंस आपको लेना है, या तो आप ये डिस्टेंस मेजर करके उतना टारगेट लगा सकते हो जो कि ये सेम दिखाई दे रहा है, या फिर जो रेजिस्टेंस लेवल है, प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल, उसे आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो प्रीवियस रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो, ये अगर रेड कलर की लाइन में यहाँ पे ले लूँ तो ये रेजिस्टेंस लेवल है और जो कि निकल के आता है दो सौ छियासठ पे। तो एंट्री है से 83 पे, और अगर हम इसे कंटिन्यू करते हैं ऊपर तक, क्योंकि बीच में कोई भी गिरावट नहीं आई है, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो 83 पॉइंट का टारगेट हमें मिलता है, 32.25 का स्टॉप लॉस है, यानी कि one S two two point five nine का रिस्क रिवॉर्ड रेशो इस पर्टिकुलर पैटर्न में हमें देखने के लिए मिलता है। तो आपको अगर आप नए नए हो, आपको इंडिकेटर्स का ज़्यादा नॉलेज नहीं है या फिर आपको कंफ्यूजन होता है इंडिकेटर्स में, तो आप इस तरीके से ये chart pattern ढूंढ सकते हो, सीख सकते हो। और ये प्योर प्राइस एक्शन है, ऐसा नहीं है कि इंडिकेशन आएगा तो आपको एंट्री करनी है। यहाँ पे सिर्फ आपको एक इंडिकेटर यूज़ करना है जो है वॉल्यूम का। ब्रेकआउट पे या ब्रेकडाउन पे वॉल्यूम हाई होना चाहिए। अगर ये आपको मिल जाता है तो ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर आप एंट्री कर सकते हो। प्रॉपर से एंट्री, प्रॉपर से स्टॉप लॉस और प्रॉपर से टारगेट अगर डिसिप्लिन के साथ फॉलो करते हो तो आपका पैसा बन सकता है, आपका ट्रेड अच्छे बन सकते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये पैटर्न आपको समझ में आ गया हो, तो कमेंट में मुझे लिख देना कि समझ में आ गया है, आसानी से समझ लिया है। अगर इस तरीके की वीडियो और भी देखना चाहते हो और कौन सा पैटर्न आप देखना चाहते हो तो वो भी मुझे कमेंट करके बता देना। अगर कोई डाउट है तो वो भी पूछ लेना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।